हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel Career Planet. Myself Surendra Gurwani, physics mentor. और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि 2021 राजस्थान बोर्ड का physics का पेपर कैसे होने वाला है, नया पैटर्न क्या है, क्या नया है, क्या बच्चों के लिए रिलैक्सेशन है, इसमें डिस्कस करेंगे। जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि सिलेबस डिलीटेड पार्ट जो हमने डिस्कस किया था, क्या सिलेबस है, क्या हटा दिया गया है, वो हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था। तो इस वीडियो में डिस्कस करते हैं कि पैटर्न नया क्या है, कितना रिलैक्सेशन बच्चों को मिला है, क्या इजी है, क्या नया पैटर्न है। Let's start. So model test paper जो राजस्थान बोर्ड ने अनाउंस किया है modeltestpaper, उसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें 2021 के लिए, ओनली 2021 के लिए नॉर्मल इंस्ट्रक्शन, जनरल इंस्ट्रक्शन क्या है वो देखो आप। तो modeltestpaper जो है वो आपको वेबसाइट पर इनको मिला है, जो ये आपके सामने है, वेबसाइट से डाउनलोड किया हुआ है। ड्यू टू कोविड आपको पता है स्कूल नहीं खुले हैं, सब चीज़ें इसमें बताया गया है, इसलिए थोड़ा ईजी कर दिया गया है। इस नए पैटर्न में आपको देखो, नए पैटर्न में आपको मिलेंगे ऑप्शन, बहुविकल्पी, मतलब new pattern में जो आपको मिलेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, ठीक है। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस मिल रहे हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। फिर वन लाइन आंसर, एक लाइन में आंसर देना है, एक ही लाइन में आंसर देना है, या आराम से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं, वन लाइन आंसर है। दस क्वेश्चन आपके मल्टीपल चॉइस के हैं, दस मार्क्स के, वन लाइन में आंसर देना है, ठीक है। ये भी दस क्वेश्चंस हैं, दस मार्क्स के। उसके बाद फिल इन द ब्लैंक्स हैं, ये वन लाइन के आंसर हैं, फिर फिल इन द ब्लैंक्स हैं, फिर ये शॉर्ट आंसर जो है, short answer type one, short answer type two, फिर लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस, ठीक है। तो शॉर्ट आंसर में दो नंबर का है, तीन नंबर का है, और लॉन्ग आंसर आपके चार नंबर का है, ठीक है। तो मल्टीपल चॉइस दस है, फिर वन लाइन और fill in the blanks, fill in the blanks वाले ये दस क्वेश्चन है, ठीक है। रिक्त स्थान की पूर्ति करो, ये सब दे रखा है। तो हम पढ़ते हैं इसमें कौन सा क्वेश्चन कितने नंबर का है, कैसे आएगा। तो ये नया पैटर्न जो है आपको, ये आपको समझना है इसमें क्या है। और इसमें खास बात देखो क्या है, इस बार आपके पास जो सेक्शन है, अलग-अलग सेक्शन इसमें बांटे गए हैं। तो section A, section B, section C, section D, section E. तो सेक्शन डी और ई की बात करें अगर, तो सेक्शन डी में आप देखो आपके पास एक चॉइस है, मतलब आपको जो क्वेश्चन मिलेगा या तो आपको पहला, पहला आता है और करके अथवा करके जो दूसरा दे रखा है, या तो दूसरा आता है या पहला आता है, जो भी आपको अच्छा आता है वो करेंगे, तो उसको ऑप्शन वाले क्वेश्चन कहते हैं। पहली बार बोर्ड में एक नया सेक्शन बनाया ई, जिसमें आपके पास दो चॉइस और होंगी। फर्स्ट आता है फर्स्ट करें, नहीं तो सेकंड पे जाएं, सेकंड आता है सेकंड कर लें, नहीं तो थर्ड पे जाएं। तो आप देखो तीन ऑप्शन आपके पास हैं, मतलब इसमें कहेंगे दो इंटरनल चॉइस है, एक क्वेश्चन है उसके अंदर दो चॉइसेस हैं, तो आपके पास टोटल एक क्वेश्चन में तीन क्वेश्चन मिलेंगे और तीन में से कोई एक आपको करना है।
कोई एक। तो पहला नहीं आता है तो दूसरा करें, दूसरा नहीं आता तो तीसरा करें, जो भी अच्छा तीनों में से आता है वो करें, ठीक है। तो ये पहली बार सेक्शन ई बनाया है, तो चार चार नंबर के आपके दो क्वेश्चन हैं जिसमें तीन तीन चॉइसेस मिलेंगी। तो दो चॉइस वाले भी चार नंबर के दो क्वेश्चन हो गए और तीन चॉइस वाले भी चार नंबर के दो क्वेश्चन हो गए। तो एट मार्क्स तो यहाँ पे सेक्शन मिलेंगे आपको डी के एट मार्क्स, और सेक्शन ई के भी दो क्वेश्चन हो गए, इसमें भी एट मार्क्स। और यहाँ पर सेक्शन सी में तीन नंबर का क्वेश्चन है, तो तीन नंबर के भी आपके क्वेश्चन से उसमें दो ऑप्शन है। तो तीन नंबर में दो ऑप्शन है, चार नंबर में दो ऑप्शन है, और एक और सेक्शन ई बना दिया उसमें भी चार नंबर के तीन ऑप्शन है। तो थोड़ा आप समझ रहे हो, तो आपको कोई चैप्टर आपने नहीं पढ़ा तो हो सकता है आपको इसमें नहीं पढ़ा है तो हो सकता है उसमें ऑप्शन में क्वेश्चन आ जाए तो आप उसको छोड़ सकते हो, ठीक है। फिर भी हमें होप करेंगे सिलेबस वैसे ही कम है तो आप पूरा पढ़ के जाएं ताकि आपके पास ऑप्शन आपको लगे कि तीन ऑप्शन दिए हैं, मुझे तीनों आते हैं, मुझे कौन सा अच्छा आता है वो आपको ऑप्शन में चूज करना पड़े, यानी कि ये आता है ये नहीं आता नहीं। मैं हो, मैं होप करता हूँ, मैं आशा रखता हूँ आप बच्चों के लिए, बच्चों के लिए कि आप तैयारी इतनी अच्छी हो कि तीनों ऑप्शन में से आपको तीनों आते हो और जो बेटर आता हो, जो बहुत अच्छा आता हो उसको आप करें, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे तो वेरिएशन जो है 25% इसमें बताया कि कोई चैप्टर जो आपको लगता है कि भाई चैप्टर जो है उसमें भी चैप्टर का जो वेटेज था उसमें 25% तक चेंजेस कर दिए गए हैं। तो ये भी आपको उसमें जो पैटर्न मिलेगा, जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग आपको वेटेज पता लग जाएगा, ठीक है। अब हम बात करें देखो इसमें पेपर की, तो मैं आपको बताता हूँ कैसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आते हैं, कैसे सब्जेक्टिव आते हैं। तो पहला तो हिंदी का पेपर है ये, तो बहुत बड़ा पीडीएफ डाउनलोड करवाया है उन्होंने। physics सीधा आएगा 142 पर, 142 पे जाएंगे तब सीधा physics स्टार्ट होगा। तो physics में आप देखो senior secondary examination model question paper 2021 physics total marks 56 है, टोटल मार्क्स तो 56 ही है और टाइम मिलता है तीन घंटा पंद्रह मिनट, आपको पूरा कंप्लीट पेपर करना होता है, ठीक है। और इसमें बताया है कि आपको क्वेश्चन जो, जो भी आपको आंसर लिखना है, जो भी आपको आंसर लिखना है उसका क्वेश्चन नंबर आप उसके आगे लिखें। और पहले क्वेश्चन के 10 पार्ट हैं, तो ये 10 पार्ट आपको एक साथ करने हैं। ऐसा नहीं करोगे पहला क्वेश्चन का पहला पार्ट कर लिया फिर आपने बाकी क्वेश्चन शुरू कर दिया। तो अगर एक क्वेश्चन के जो पार्ट्स हैं, जैसे पहला क्वेश्चन है उसके 10 पार्ट ऑब्जेक्टिव पार्ट एक साथ ही करने हैं आपको, तो क्वेश्चन नंबर 1 लिख के 10 के 10 क्वेश्चन एक साथ करोगे, यहाँ स्पेस छोड़ोगे, फिर आप आगे करके वापस भी आ सकते हो, ठीक है। और इसमें बोला है साफ साफ, अगर किसी भी क्वेश्चन में कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन कोई बनता है तो उस क्वेश्चन में हिंदी में जो लिखा है, हिंदी वाला राजस्थान बोर्ड का पेपर है तो जो हिंदी में लिखा होगा वही मान्य होगा, वही सही माना जाएगा। तो जो एक बार आपको जिसमें जिस भी क्वेश्चन में कंफ्यूजन लगता है एक बार उसको हिंदी में जरूर चेक कर लें, क्योंकि जो हिंदी में लिखा हुआ है वही करेक्ट माना जाएगा कॉन्ट्राडिक्शन के कंडीशन में, ठीक है। किसी भी आपके पास देखो अगर विरोधाभास होता है, कोई कंफ्यूजन होता है उस कंडीशन में। अब आपके पास आता है सबसे पहले मार्किंग सिस्टम। आप देखो तो मार्किंग सिस्टम हम देखें तो मार्किंग सिस्टम में आप देखो सबसे पहले तो सबसे पहले मार्किंग सिस्टम में आप देखो टोटल मार्क्स आपको पता ही है कितने होंगे, 56 होंगे, टोटल 56 होंगे। क्वेश्चन देखो एक नंबर के भी हैं, दो नंबर के भी हैं, तीन नंबर के भी हैं, चार नंबर के भी हैं और चार नंबर के और भी हैं जिसमें तीन ऑप्शन हैं, तीन चॉइसेस हैं। अब टोटल क्वेश्चन देखो आप, एक नंबर के कितने क्वेश्चन है, 20, एक नंबर के 20 क्वेश्चन हैं एक एक नंबर के। फिर दो नंबर के चार क्वेश्चन है, तीन नंबर के भी चार क्वेश्चन है और चार चार नंबर के दो दो क्वेश्चन है। ठीक है, चार चार नंबर के दो क्वेश्चन है, ये दो क्वेश्चन, ये दो क्वेश्चन, ये चार चार नंबर के हैं और दो नंबर के भी चार क्वेश्चन है, तीन नंबर के भी चार क्वेश्चन है और ये एक एक नंबर के बीस क्वेश्चन है। तो आप देखोगे दस और बीस तीस, और टोटल क्वेश्चंस जो करने हैं आपको ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव, वन लाइन सारे मिलाकर थर्टी टू क्वेश्चंस करने हैं आपको इसमें। ठीक है, और आप देखो सिक्सटीन से ट्वेंटी थ्री तक आपके पास चॉइसेस हैं, मतलब वन टू फिफ्टीन तक जो आपको यहाँ तक फिफ्टीन तक चल रहा है, ये, ये पहला जो दो पार्ट हैं सेक्शन ए और सेक्शन बी, इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, इजी है वैसे भी, मल्टीपल चॉइस वाला है, चार ऑप्शन वाला। और सी, डी और ई में आप देखो सी, डी और ई, इसमें आपके पास चॉइसेस हैं। सी, डी और ई, इसमें आप कहते हैं इंटरनल चॉइसेस हैं, आंतरिक विकल्प हैं। आंतरिक विकल्प का मतलब अंदर ही आपको एक क्वेश्चन पढ़ोगे उसके अंदर चॉइस मिलेगी, या तो फर्स्ट करेंगे या सेकंड करेंगे। ठीक है, तो ये चॉइसेस वाले क्वेश्चन है आपके, बहुत सारे क्वेश्चन तो चॉइसेस वाले हो गए ये वाले, और जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो आपके बिना चॉइस के हैं। ठीक है, अब मैं आपको पेपर दिखाता हूं। देखो पेपर कैसा आएगा, पेपर आपका इस तरह से। सबसे पहला सेक्शन ए, सेक्शन ए से शुरू करते हैं। सेक्शन ए में क्वेश्चन नंबर वन, वन में वन के अंदर वन टू टेन, अब ये सारे क्वेश्चन आपको एक साथ करने हैं। वन टू टेन में ऑप्शन वाले हैं, चार चार ऑप्शन वाले हैं। देख लो, पहला क्वेश्चन है कि चार्ज की यूनिट क्या है, तो चार्ज की यूनिट क्या है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आप कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद देखो सेकंड क्वेश्चन, हालाँकि सेकंड क्वेश्चन आप देख रहे हो ये कार्बन रेजिस्टेंस का है, तो कार्बन रेजिस्टेंस अगर आपने डिलीटेड सिलेबस देखा है उसमें रेजिस्टेंस किसी भी टाइप का उन्होंने कहा है कि ये डिलीट कर दिया गया है, चाहे नॉर्मल रेजिस्टेंस हो चाहे सीरीज पैरेलल हो, प्रतिरोधों का संयोजन जो था वो, चाहे कार्बन प्रतिरोध हो कार्बन रजिस्टर हो, ये हटा दिया गया है, मगर फिर भी शायद गलती से उन्होंने इसमें modeltestpaper में डाल दिया, तो ये यहाँ पे नहीं होना चाहिए बिकॉज ये डिलीटेड पार्ट में है। ठीक है, एनीवे ध्यान रखेंगे हम भी। तो नेक्स्ट आ जाओ, जैसे सेकंड क्वेश्चन हो गया, थर्ड हो गया, फोर्थ हो गया मैग्नेटिज्म का, फिफ्थ हो गया एसी का, सिक्स हो गया रे ऑप्टिक्स का, रे ऑप्टिक्स का, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का, और ये सारे क्वेश्चन आ गए हमारे पास। तो ये टोटल क्वेश्चन हो गए दस। अब दस क्वेश्चन के बाद अगला आ जाओ, सेकंड सेक्शन शुरू होता है Give the answer of the following question one line, एक लाइन में आंसर देना है, ज्यादा लाइन नहीं लिखनी है, कोई एक्स्ट्रा नंबर नहीं मिलेगा आपको, वन, वन लाइन में आंसर देना है, एक नंबर आपको मिल जाएगा इजीली, ठीक है। इसमें हो सकता है डायग्राम बनाना हो सकता है, टेबल बनानी हो, हो सकता है कोई लॉजिकल आंसर देना हो, लॉ लिखना हो, किरचॉफ सेकंड लॉ लिखें, आप लिखें एक लाइन में, एक लाइन से थोड़ा सा ज्यादा जाता है तो लिखें, क्योंकि सेकंड लॉ बोला है तो सेकंड लॉ आपको लिखना तो पूरा ही पड़ेगा, हो सकता है एक लाइन से ज्यादा लिख जाए, तो लॉ अगर दे रखा है तो पूरा लिखें, पूरा बनाएं, दो लाइन भी बन सकती है। फिर आप देखो डायग्राम ड्रॉ करें, तो डायग्राम ड्रॉ करना है तो उसमें कुछ लिखना नहीं है, डायग्राम ड्रॉ करें आपको इजीली मार्क्स मिल जाएंगे। फिर ये लॉ आ गया, बायो-सावर्ट लॉ। अब आपको अगर डायग्राम बनाना है, फॉर्मूला पूरा लिखना है, dB equals to mu naught I D L sine theta upon four pi R square पूरा लिखना है, तो डायग्राम भी बनेगा, डिटेल्स भी लिखी जाएगी। तो आप ये आपका जरूर एक लाइन से ऊपर हो गया। तो जो भी है लॉ तो पूरा लिखना है। फिर गॉस लॉ लिखो मैग्नेटिज्म के लिए, गॉस लॉ ये आपका शॉर्ट लॉ है, ये आप आराम से एक लाइन में लिख सकते हो। फिर डिफ्रैक्शन को समझाओ, रे वे ऑप्टिक्स का आ गया। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, दहलीय आवृत्ति को बताओ। फिर ये और गेट का टेबल बनाओ, तो लॉजिक गेट का एक क्वेश्चन जरूर आता है, ऐसा आपको पता है, तो टेबल बनवाने का क्वेश्चन आएगा तो वो आपके एक लाइन में माना जा सकता है, तो एक नंबर का एक क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अब ये आठ क्वेश्चन आ गए, आठ मतलब आप देखोगे कहां से कहां तक था, टू से एट तक, तो टू से एट तक कितने क्वेश्चन हो गए, टू से एट तक आपके क्वेश्चन हो गए, आपके सेवन क्वेश्चन हो गए, तो सेवन क्वेश्चन हो गए सेवन मार्क्स के, ये सेवन मार्क्स के क्वेश्चन हो गए। अब आप आ जाए आगे चलें तो सेवन हो गए, तो नाइन टेन इलेवन, तीन क्वेश्चन और बच रहे हैं, तीन क्वेश्चन और बच रहे हैं, ये दे दिए फिल इन द ब्लैंक्स के, ठीक है। रिक्त स्थान की पूर्ति करो, आप फिल इन द ब्लैंक्स में कर सकते हो। इनका आंसर आपको कॉपी में लिखना है, कॉपी में देना है, खैर सारे आंसर आपको कॉपी में देना है, इसमें नहीं लिखना है, इसलिए साफ लिखा गया है कि इनका आंसर आप कॉपी में देंगे, ठीक है। तो नाइन क्वेश्चन लिखा, इसका आंसर जो भी आपको दिख रहा है आंसर आएगा वो लिखेंगे। टेन क्वेश्चन लिखा, इसका आंसर देंगे। इलेवन क्वेश्चन लिखा, इसका भी आंसर नाइन टेन इलेवन जो भी लिखकर आप कॉपी में नंबरिंग अच्छे से करके उसके सामने आंसर लिखेंगे, ठीक है। तो ये आपके एक एक नंबर के और क्वेश्चन हो गए। तो अभी तक हमारा सफर तय हुआ, ट्वेंटी क्वेश्चंस पूरे हो गए, दस ऑब्जेक्टिव हैं, सात हैं आपके वन लाइन के, ठीक है, वन लाइन के या टू लाइन के या डायग्राम बेस्ड या टेबल बेस्ड। उसके बाद सात और तीन क्वेश्चन और आ गए जो फिल इन द ब्लैंक्स हैं, इजीली इसमें भी तीन नंबर आप ले सकते हो इजीली। सो आगे चलें नेक्स्ट, अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व से। नंबर ऑफ क्वेश्चन कम हो गए हमारे पास, इलेवन तक तो हम आ गए। अब ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन, ये आपका सेक्शन शुरू होता है ये वाला। तो सेक्शन बी, अभी तक ये सेक्शन ए चल रहा था, इसमें एक एक नंबर के सारे क्वेश्चन, बीस क्वेश्चन हो गए, बीस नंबर्स आपके, बीस मार्क्स यहां तक मिल गए आपको, ठीक है। तो इजी है पैटर्न आपका कि आप बीस मार्क्स यहां तक निकाल सको, बीस मार्क्स।
आउट ऑफ 56, 20 मार्क्स यहाँ पे खत्म हो गए। अब चलें आगे, तो सेक्शन बी आ जाओ। तो सेक्शन बी 12, 13, 14, 15 ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये आपके दो दो नंबर के हैं, दिखा हुआ है आपको, दो दो नंबर के क्वेश्चन है। अब इसमें आपको जैसे एसी का दे दिया, डी ब्रोगली का भी दे दिया, है ना, नाभिक की भट्टी न्यूक्लियर रिएक्टर का रे डायग्राम बनाओ, रे सॉरी डायग्राम बनाओ, वो भी लेवल डायग्राम, लेवल डायग्राम बनाना है, नामांकित चित्र बनाना है। फिर ये क्वेश्चन दे दिया आपको 2 नंबर का, तो एक न्यूमेरिकल इसमें आ गया 2 नंबर का, इजीली कर सकते हो, फॉर्मूला बेस्ड न्यूमेरिकल है, ठीक है। तो दो दो नंबर के 4 क्वेश्चन कर लिए तो 20 नंबर वहां आ गए थे और 8 मार्क्स यहाँ और आ गए अपने पास। अब हम क्वेश्चन पहुंच गए 15 तक, 20 क्वेश्चन वो किए, ये वाले क्वेश्चन किए आपने टू टू मार्क्स के 4 क्वेश्चन, 8 मार्क्स और हो गए, 15 तक पहुंच चुके हैं। टोटल क्वेश्चन 23 हैं बच्चों, 30। वैसे जनरली राजस्थान बोर्ड में 30 क्वेश्चन आते थे, 30, अब 23 कर दिए गए हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम हो गए, ठीक है। 15 तक पहुंचे। अब सेक्शन सी आ जाओ। अब यहां से ऑप्शन शुरू होता है, यहां से आपके लिए हेल्प मिलेगी, ऑप्शन शुरू हो जाएंगे। ऑप्शन जैसे इसमें 2 ऑप्शन है आपके पास, पोटेंशियोमीटर का क्वेश्चन है, 2 ऑप्शन दे दिए, ठीक है, तो दोनों में से एक करना है कोई भी आपको, ठीक है। 2 एप्लीकेशन है पोटेंशियोमीटर की, ईएमएफ कंपैरिजन की और रेजिस्टेंस की, दोनों प्रैक्टिकल भी हैं आपके ये, तो दोनों में से एक करना है जो आपको अच्छा आता हो, ठीक है। फिर आप आ जाए इधर मैग्नेटिज्म का, तो ये मैग्नेटिज्म वाले मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट वाला धारा का चुंबकीय प्रभाव में से आपको दिया है, हेलमोल्ट्ज कॉइल है और आपका गैल्वेनोमीटर है, ठीक है। इसका मतलब ये इलेक्ट्रिसिटी में से 2 क्वेश्चन है, ये मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट में से 2 क्वेश्चन है, मतलब चैप्टर तो आपको पढ़ना है, उसमें आपके पास जो अच्छा आता हो वो आपको दिया है। फिर आप आ जाए नेक्स्ट इसमें, तो ये वाला क्वेश्चन दे दिया आपको इंटरफेरेंस, मतलब वेव ऑप्टिक्स में से, तो ये भी आपका वेव ऑप्टिक्स में से है और ये भी आपका वेव ऑप्टिक्स में से है, तो वेव ऑप्टिक्स में से फिर 2 चॉइस दे दी जो आपको अच्छा आता हो। फिर आ जाओ एटॉमिक स्ट्रक्चर पर, अगला क्वेश्चन आपको एटॉमिक स्ट्रक्चर का दे दिया, दोनों क्वेश्चन आपके एटॉमिक स्ट्रक्चर के हैं, ठीक है। तो जो दोनों में से अच्छा आता हो वो आप कर सकते हो। ये पार्ट हो गया सी। अब आ जाए पार्ट डी पर। पार्ट डी कितने मार्क्स का है? 4 नंबर का। अब ये मेजर क्वेश्चन शुरू होता है, मेजर क्वेश्चन है 4-4 नंबर के। पार्ट डी में जो 4 नंबर का क्वेश्चन है इसमें 2 ऑप्शन है, ट्रांजिस्टर का ऊपर वाला क्वेश्चन करो या फिर डायोड का। चैप्टर वही है सेमीकंडक्टर वाला, या तो ट्रांजिस्टर कर लिया या डायोड कर लिया, ठीक है। हमारे पास आ गया ट्रांजिस्टर और डायोड, 2 ऑप्शन मिलेंगे, या ट्रांजिस्टर या डायोड, ठीक है। फिर आप नीचे आ जाओ ईएमआई पर, ईएमआई वाले में एक ये आ गया ऑप्शन में, ये ईएमआई वाला आ गया, ठीक है, और साथ में ऑप्शन में एसी वाला आ गया। तो ईएमआई और एसी मिला दिया, इनमें से आपको एक ऑप्शन दिए करना है आपको।
राइट। फिर आ जाए, दो क्वेश्चन ही है वो, चार चार नंबर के दो क्वेश्चन है। अब सेक्शन ई जो लास्ट वाला है, सबसे रिलैक्स करने वाला, और पहली बार राजस्थान बोर्ड ने दिया है कि एक ही क्वेश्चन के तीन पार्ट या तीन ऑप्शन दिए जाएँगे। डायपोल कर लो, गाउस का, गाउस का जो है नियम लिख लो, गॉस थ्योरम लिखो, या डायपोल कर लो, या फिर कैपेसिटर कर लो। तो ये तीन में से जो आपको अच्छा होता है वो करें। इधर आ जाओ नेक्स्ट, फिर <coughs> दो ही दो क्वेश्चन है, इसके बाद लास्ट क्वेश्चन आ जाओ। तो last question twenty third last question है, ये दे दिया रे ऑप्टिक्स का, lens maker formula, lens maker formula derive करो, ठीक है, क्योंकि आपको पता है लेंस में लेंस से ही स्टार्ट है, लेंस के पहले का पार्ट बहुत सारा इसमें से डिलीटेड है। रे ऑप्टिक्स लेंस से स्टार्ट होता है, तो लेंस मेकर फॉर्मूले का डेरिवेशन दे दिया और साथ में वे ऑप्टिक्स का ऑप्शन दे दिया और वापस एक रे ऑप्टिक्स का दे दिया। तो इसमें तीन ऑप्शन है, दो रे ऑप्टिक्स के हैं, एक वे ऑप्टिक्स का है, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये तीन तीन चॉइसेस वाले क्वेश्चन आपको मिलेंगे जो आपको हेल्प करेंगे कि जो आपको अच्छा आता हो या जो आपको बढ़िया आता हो वो आप करें आराम से। सो, ये था पैटर्न 2021, ओनली 2021 का इजी और रिलैक्स मेथड राजस्थान बोर्ड अजमेर का, राजस्थान बोर्ड के बच्चों के लिए, राइट। तो बेस्ट ऑफ लक बच्चों आपके एग्जाम के लिए, बेस्ट ऑफ लक। फिर आपको इसके अलावा जो भी आपको पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। कोई भी डाउट हो physics में, सिलेबस में, physics के टॉपिक में, किसी भी चैप्टर में, किसी भी चैप्टर में, physics का कोई भी चैप्टर हो आपका, उस चैप्टर में भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। मैं आपको उसमें एक वीडियो उस चैप्टर का या उस डाउट का वीडियो आपका लिंक आपको सेंड कर सकता हूं ताकि वो आप देखकर इजीली उसको पढ़ सकें। सो, मिलते हैं नेक्स्ट किसी लेक्चर में या फिर किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ। Till then, good bye.